तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 22 में हमसे क्या पूछा गया है। The volume of a 500 gram seal pack is 350 centimetre cube. यहाँ पे हमारे पास एक सील्ड पैकेट है और इसका जो मास है वो यहाँ पे 500 ग्राम है और वॉल्यूम यहाँ पे कितना है इसका 350 सेंटीमीटर क्यूब है। Will the packet float और sink in water if the density of water is 1 gram per centimetre cube. तो यहाँ पे जो पैकेट है वो यहाँ पे पानी पे तैरेगा या डूब जाएगा अगर यहाँ पे पानी की डेंसिटी 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होगी तो। What will be the mass of water displace by this packet. तो कितना मास ये पैकेट वाटर का डिस्प्लेस कर पाएगा वो हमें यहाँ पे बताना है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो हमें यहाँ पे सबसे पहले क्या गिवन है, हमें यहाँ पे पैकेट का मास गिवन है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे मास। तो पैकेट का जो मास यहाँ पे गिवन है वो हमें कितना गिवन है, 500 ग्राम गिवन है। और जो इसका वॉल्यूम गिवन है वो हमें यहाँ पे कितना गिवन है, वो हमें यहाँ पे गिवन है 350 सेंटीमीटर क्यूब गिवन है। और जो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है वो यहाँ पे क्या होता है वो हम देख लेते हैं। डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पे होता है हमारा मास अपॉन वॉल्यूम। क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम। अगर इसकी डेंसिटी यहाँ पे पानी से ज़्यादा होगी तो जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे डूब जाएगा। अगर यहाँ पे पानी की डेंसिटी ज़्यादा होगी तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या करेगा, तैरने लगेगा, फ्लोट करेगा। तो यहाँ पे पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं और पता करते हैं यहाँ पे कि जो ये पैकेट है वो यहाँ पे फ्लोट करेगा कि डूब जाएगा। तो जो मास है वो यहाँ पे कितना है, 500 ग्राम है और जो वॉल्यूम है वो यहाँ पे कितना है, 350 है। इसको यहाँ पे डिवाइड करते हैं तो 50 को हमें किससे डिवाइड करना है, 35 से करना है। तो इसको डिवाइड करते हैं, 35 वन जा 35, यहाँ पे हमारा कितना बचा 15, पॉइंट लगा देंगे, जीरो लगा देंगे और 35 को हमें किससे करना पड़ेगा, 4 से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 140 आ जाएगा, 10 बचा और फिर दोबारा यहाँ पे जीरो लगा देंगे तो यहाँ पे 2 आएगा, तो 1.42 समथिंग आएगा। तो इसको यहाँ पे हम क्या करेंगे, डिवाइड करने के बाद जो यहाँ पे हमारी अप्रॉक्स वैल्यू आएगी वो यहाँ पे क्या आएगी, 1.42 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि ये हमें यहाँ पे ग्राम में दे रखा था और जो उसका वॉल्यूम है वो हमें सेंटीमीटर क्यूब में दे रखा था। तो इसकी जो यूनिट हो जाएगी वो यहाँ पे क्या हो जाएगी, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और इसकी जो डेंसिटी वो यहाँ पे पानी से ज़्यादा है, इसका मतलब जो ये हमारा पैकेट है वो यहाँ पे क्या होगा, डूब जाएगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं density of, density of sealed packet या पैकेट लिख देते हैं, density of packet is, is more, is more than water, is more than water, so it will sink, so it will sink. तो इसका मतलब ये यहाँ पे डूब जाएगा क्योंकि जो इसकी डेंसिटी वो यहाँ पे पानी से ज़्यादा है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं जो यहाँ पे पानी का जो मास है वो यहाँ पे कितना डिस्प्लेस कर पाएगा ये पैकेट। तो इसको हम यहाँ पे डेंसिटी के फॉर्मूले से निकाल पाएंगे। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं डेंसिटी ऑफ वाटर, क्या लिख लेते हैं हम यहाँ पे, density of water equal to यहाँ पे क्या होगा हमारा मास ऑफ वाटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पे, मास ऑफ वाटर। और जो यहाँ पे वॉल्यूम होगा वो यहाँ पे किसका लेंगे हम, पैकेट का लेंगे। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं वॉल्यूम ऑफ पैकेट।
वॉल्यूम ऑफ पैकेट का लेंगे। तो अब यहाँ पे जो डेंसिटी ऑफ वाटर है वो हमें यहाँ पे गिवन है, कितना गिवन है, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब गिवन है, कितना है, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब गिवन है। और जो मास ऑफ वाटर वो हमें यहाँ पे नहीं पता, वही तो हमें यहाँ पे निकालना है जो यहाँ पे डिस्प्लेस होगा। जो यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ पैकेट है वो यहाँ पे कितना गिवन है, 350 सेंटीमीटर क्यूब गिवन है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं 350 सेंटीमीटर क्यूब गिवन है। अब जो यहाँ पे मास ऑफ वाटर वो यहाँ पे कैसे निकल पाएगा, इसको हम यहाँ पे कर देते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई। यहाँ पे हम कर देंगे इसको क्रॉस मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा, 350, 350 ग्राम हो जाएगा, क्योंकि सेंटीमीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब कट जाएगा। तो यहाँ पे हमारा मास ऑफ वाटर कितना डिस्प्लेस हो पाएगा, यहाँ पे 350 ग्राम डिस्प्लेस हो जाएगा। होप आपको यहाँ पे सारे एनसीईआरटी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट एक्सरसाइज की तरफ।